चाट मसाले से भी स्वादिष्ट, थोड़ा सा खट्टा और बहुत chatpatamasala आज हम बनाएंगे इस वीडियो में, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और साल भर के लिए ये चलेगा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक न्यू chaat masala बनाना बताएंगे, जिसको आप घर पे ही तैयार कर सकते हैं और घर की ही सामग्री से तैयार कर सकते हैं। ज़्यादा फालतू झंझट आपको करने की ज़रूरत नहीं है और साल भर के लिए आप इस मसाले को स्टोर करके रख सकते हैं। और मेन बात यह है कि आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं, बिना मिलावट, बिना कोई झंझट किए। तो चलिए बनाते हैं आज का मसाला। तो इसके लिए मैं यहाँ ले रही हूँ 500 ग्राम के करीब मैं धनिया ले रही हूँ, हरे वाला। तो इसको आपने धोकर लेना है या फिर काट कर भी आप धो सकते हैं। धोकर लेंगे तो बहुत बढ़िया है। धोकर दोस्तों देखिए जैसे मैं धो रही हूँ, धोकर आपने इसको काटना है। और उससे पहले हम ले लेते हैं यहाँ पर 100 ग्राम के करीब मैं हरी मिर्च ले रही हूँ। आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, अगर आपकी ज़्यादा तीखी मिर्ची है तो कम कर सकते हैं, यदि कम तीखी है तो ज़्यादा कर सकते हैं मिर्ची को। तो इस तरीके से मैं मिर्ची भी ले रही हूँ। इनके ऊपर से डंडिया वगैरह तोड़ लें और इनको भी अच्छे से आपने धो लेना है। दोनों चीज़ों को धोकर ही हम काटेंगे। तो आपने जब धनिया लेना है तो इसकी डंठल वगैरह भी लें, इसको आपने वेस्ट नहीं करना है। और आप इसको काट लीजिए। देखिए जैसे मैं काट रही हूँ, बस आपने बारीक बारीक इसको काट लेना है। अगर थोड़े पीस मोटे भी कट जाएं, बड़े भी कट जाएं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि हमने इसको सुखाना है। तो धनिया हमारा कट चुका है। अब मिर्ची देख लेते हैं। मिर्ची में से यदि आप दोस्तों बीज निकालना चाहते हैं, यदि आपकी मिर्ची में ज़्यादा बीज हो तो आप निकाल सकते हैं, इसका बाहर वाला पार्ट ले सकते हैं, और यदि बीज लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो इस तरीके से आपने मिर्ची भी ले लेनी है, धोकर इनकी डंडियाँ वगैरह निकाल कर, और इनको या तो आप बीच में से काट लीजिए, छोटे-छोटे पीस कर लीजिए, या फिर ऐसे ही आप ग्राइंडर जार में डालकर इनको आपने दरदरा सा पीसना है, बिल्कुल महीन नहीं पीसना है, दरदरा सा आपने इसको कूटना है। तो इस तरीके से आपने हरे धनिए में मिर्ची को भी मिला देना है। तो हमने ये मिला दिया है। ध्यान रहे दोस्तों, आपने इसको केयरफुली मिलाना है, आंख वगैरह में हाथ ना लगाएं इसको बनाते वक्त, क्योंकि इसमें मिर्ची है, नहीं तो आंख में चली जाएगी। तो आपने केयरफुली ये काम करना है। अब ले लेते हैं 3 से 4 नींबू लें और इनको बीच में से काट लें। ये भी आपने धोकर ही यूज़ करना है। और इनका आपने रस लेना है। इस तरह से निचोड़ लें सारे धनिए पर। निचोड़ कर दोस्तों आपने अच्छे से इसको मिक्स कर देना है, क्योंकि हम बहुत ही बढ़िया chaat masala बना रहे हैं तो हमें खट्टा मीठा चाहिए, इसलिए हम नींबू डाल रहे हैं। तो यदि आपके ज़्यादा बड़े नींबू हैं तो कम भी नींबू ले सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने मिला देना है और इसको 2 दिन धूप में सुखाना है। आपने इसको 2 दिन धूप में सुखाना है। यदि हवा वगैरह चल रही है आपके बाहर, तब आपने इसको कपड़े से ढककर सुखाना है। वैसे अगर कपड़े से ढककर ही सुखाएंगे, जाली वगैरह ढककर, तब बढ़िया रहेगा, क्योंकि धूल मिट्टी नहीं जाएगी और ये अच्छे से सूख भी जाएगा।
क्योंकि हमने इसको दोबारा नहीं धोना है, बस हमने इसको ऐसे ही फिर यूज़ करना है। तो हो सके तो आप ढक कर ही इसको सुखाएं। तो देखिए दो दिन के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, दो दिन में मेरा ये सूख चुका है अच्छे से। यदि धूप अच्छी ना पड़ रही हो तो तीन से चार दिन भी आपके लग सकते हैं। तो अच्छे से सूख चुका है। देखिए नींबू वगैरह सब इसमें मिक्स हो चुका है, तो अच्छे से ये सूख चुका है। अब क्या करेंगे, चलते हैं गैस पर। गैस पर आपने रखना है तावा लें या फिर आप पैन ले सकते हैं और इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब जीरा और इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगा आपके चाट मसाले में। तो इस तरह से आपने ये रोस्ट करके लेना है, जलाना नहीं है, बस हल्का सा रोस्ट करना है। अगर आपका ये थोड़ा ज़्यादा जल जाएगा तो इसका कड़वा टेस्ट आएगा, तो कड़वा नहीं बनाना है। बस इस तरह से देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ ये रोस्ट हो चुका है। अब गैस को आपने बंद कर लेना है और लेते हैं एक मिक्सी जार। मिक्सी जार में आपने ये जीरा डाल लेना है। जीरा डालकर दोस्तों आपने जो धनिया सुखा रखा था हमने वो इसमें डाल लेते हैं। तो इस तरह से मैंने ये डाल दिया है और इसका फाइन सा पाउडर बना लेते हैं। देखिए पाउडर कुछ इस तरह से हो गया है। अब इसमें डाल लेते हैं हम एक चम्मच नमक, सेंधा नमक। यदि आप व्रत में भी खाएंगे इसको तो सेंधा नमक डाल लीजिए और अगर व्रत में नहीं खाएंगे तो दूसरा नमक भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में इसमें डालेंगे काला नमक। काला नमक आप व्रत में खाते हैं तो ले लीजिए, नहीं तो आप रहने दें अगर व्रत के लिए इसको बना रहे हैं। साथ में दोस्तों आप इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं, क्योंकि अभी गर्मियाँ आएंगी तो काली मिर्च आप रहने दीजिए, अगर पसंद करते हैं तो डाल भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच नमक ले लिया है काले वाला। तो इस तरह से हमने ये डाल दिया है और दोबारा से इसको पीस लेते हैं ताकि ये फाइन सा पाउडर हमारा बन जाए। तो देखिए दोस्तों मैंने ये दोबारा से पीस लिया है और इसको निकाल लेते हैं एक कटोरी में। तो हमारा ये मसाला बनकर रेडी हो गया है दोस्तों। आप इसको dahi वगैरह में डाल के खा सकते हैं, लस्सी में डालकर पी सकते हैं या फिर फ्रूट पे डाल के इसको ले सकते हैं, जैसे भी आप यूज़ करना चाहते हैं कर सकते हैं। और दोस्तों इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं पूरे साल भर के लिए। बीच बीच में बस आप धूप लगाते रहे ताकि आपका ये मसाला ख़राब ना हो। तो इस तरीके से दोस्तों चाट मसाला घर में बनाकर रेडी कर सकते हैं। dahi में डालकर ले सकते हैं इसको, जैसे कि मैं दिखा रही हूँ आपको। इस तरह से चुटकी भर डालिए और dahi को टेस्टी बना दीजिए। तो इस तरीके से दोस्तों आपने ये मसाला बनाकर रेडी कर लेना है। तो दोस्तों कब बना रहे हैं ये मसाला घर पर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।